न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के बीच में world cup 2023 का बत्तीसवां मैच होने वाला है और ये मैच एक नवंबर को दोपहर में दो बजे से पुणे के ग्राउंड पर खेला जाएगा, जहां पर बांग्लादेश, इंडिया, उसके अलावा अफगानिस्तान, श्रीलंका का मैच एक बार हो चुका है। यहां पर टोटल दो मैच खेले गए। वैसे तो ये हाई स्कोरिंग मैच है, 300 के आसपास इस ग्राउंड पर आपको एवरेज स्कोर पहली इनिंग का देखने को मिलता है, लेकिन अभी तक जो दो वर्ल्ड कप के मैच हुए यहाँ पर 300 के आसपास का स्कोर बिल्कुल भी नहीं पहुंचता हुआ नजर आया है। उसके अलावा बात करें तो इस ग्राउंड पर बारिश होने के कोई भी चांसेस नज़र नहीं आते हैं, मौसम बिल्कुल साफ रहने वाला है। उसके अलावा बादल जरूर यहाँ पर रहेंगे और टेम्परेचर भी ठीक ठाक होने वाला है। तो ऐसे में यहाँ पर मदद फास्ट बॉलर और स्पिनर्स दोनों के लिए इस पिच पर देखने को मिलेगा, जैसा कि शुरुआती दो मैच में यहाँ पर देखने को मिला है। ओवरऑल यहाँ पर टोटल जो नौ मैच खेले गए उसमें सड़सठ परसेंट टीमों ने पहले बल्लेबाजी करके और तैंतीस परसेंट टीमों ने बाद में बल्लेबाजी करके यहाँ पर जीत हासिल करी। और वर्ल्ड कप का जो पिछला दो मैच खेला गया वो दोनों बाद में चेस करके यहाँ पर विन की। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बात करें पिछले जो टोटल 10 मैच खेले गए 50 ओवर के, तो उसमें 27 परसेंट विकेट स्पिनर्स को मिला है और 73 परसेंट विकेट फास्ट बॉलर को इस ग्राउंड पर देखने को मिला है। 34 विकेट पिछले 10 मैचों में फिलहाल के लिए स्पिनर्स लिए हैं, उसके अलावा बानवे विकेट फास्ट बॉलर को मिला। फास्ट बॉलर को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मदद मिलता हुआ इस पिच से नजर आता है। ओवरऑल अगर पिछले आप दो मैचों को देखो तो इस पिच पर यहाँ पर फास्ट बॉलर को ही ज़्यादातर मदद मिला है, वो श्रीलंका और अफगान का मैच हो या भारत और बांग्लादेश का मैच रहा हो। उसके अलावा आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं कि यहाँ पर पिछले जो तीन मैच हुए वो किस तरीके से खेले गए। आप लोग वीडियो को भी लाइक करते रहा करिए, चूंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो आपका एक लाइक बहुत मायने रखता है। पिछले तीन मैचों में कल का जो मैच हुआ था वो अफगानिस्तान ने सात विकेट से यहाँ पर जीत लिया, भारत ने भी सात विकेट से जीत दर्ज करी। लेकिन इंडिया इंग्लैंड के बीच में 2021 में जो आठ अट्ठाईस मार्च को मैच हुआ था वो फिलहाल के लिए इंडिया ने सात रन से यहाँ पर विन किया था। दोनों इनिंग्स में हाई स्कोरिंग 300 प्लस के रन्स बनते हुए नजर आए थे, लेकिन इस ग्राउंड पर दो सौ छप्पन रन जो बांग्लादेश ने बनाया वो अब तक का हाईएस्ट स्कोर world cup 2023 में रहा है। उसके अलावा अगर इस ग्राउंड के एवरेज स्कोर की बात करें तो दो सौ चौरानवे रनों का पहली इनिंग का एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर नजर आता है, जबकि सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर देखो तो दो सौ चौहत्तर रनों का, जबकि इस मैच से पहले अगर देखा जाए तो यहाँ पर 300 प्लस का एवरेज स्कोर था, लेकिन अब वो थोड़ा सा कम हो चुका है। और तीन सौ छप्पन रन इस ग्राउंड पर हाईएस्ट स्कोर, 230 रन लोएस्ट स्कोर, उसके अलावा तीन सौ छप्पन रन को यहाँ पर चेस भी किया गया है, जबकि दो सौ तिरासी रन को यहाँ पर जो सबसे लोएस्ट रहा उसको डिफेंड किया गया है। न्यूजीलैंड टीम ने जो पिछला पांच मैच खेला उसमें थोड़ा सा ये ब्रेक कर रही है और दो मैचों में हार मिली, जिसमें इंडिया और उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इसको हराया है। ओवरऑल अगर बात करें तो बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रही थी, लगातार चार मैच विन भी किए थे। उसके अलावा साउथ अफ्रीका टीम बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रही है। नीदरलैंड ने साउथ अफ्रीका को धर्मशाला में हराया जरूर था, लेकिन उसके बाद से फिर से ज़बरदस्त वापसी कर चुके पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंग्लैंड जैसी टीमों को हरा चुकी है। ऑस्ट्रेलिया को इस टीम ने लखनऊ में कमाल का परफॉर्मेंस साउथ अफ्रीका का देखने को मिला है।
ओवरऑल बात करें पिछले 10 मैचों में दोनों टीमों के वनडे मैचों में अगर परफॉर्मेंस की बात करें हेड टू हेड में तो पाँच मैच न्यूजीलैंड की टीम ने विन किए हैं और पाँच मैचों में साउथ अफ्रीका की टीम को विन मिला है। अगर पिछले तीन मैचों को देखें तो 2017 में 4 मार्च को जो मैच हुआ तो साउथ अफ्रीका ने छः विकेट से जीत लिया था और इस मैच में खेलने वाले बहुत सारे प्लेयर्स इस समय प्रेजेंट में दोनों में से किसी टीम में आपको नजर नहीं आएंगे। उसके अलावा 2019 वर्ल्ड कप में जब दोनों टीमें आपस में भिड़ी थी, न्यूजीलैंड ने चार विकेट से वो मैच जीत लिया था चेस करते हुए। और 2023 का जो वर्ल्ड कप शुरू होने वाला था उससे पहले वार्म अप के मैच खेले गए, तो वार्म अप मैच में न्यूजीलैंड ने डीएलएस मेथड से इस मैच को जीत लिया था और पहले न्यूजीलैंड ने बल्लेबाजी करी थी। तो ये तो रहा पिछले तीन मैच, लेकिन ये जो तीन मैच आप देख रहे हो इसमें से दो मैच जो अभी रिसेंटली खेले गए, जो 2019 वर्ल्ड कप का मैच था और ये वार्म अप मैच 50 ओवर का, तो इन मैचों में कौन से कॉमन प्लेयर थे जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया। जैसे 2019 वर्ल्ड कप की बात करें तो साउथ अफ्रीका ने पहले बल्लेबाजी करी, 241 रन स्कोर बोर्ड पर लगाए। रासी वेंडर डुसेन ने सड़सठ not out, Hashim Amla ने पचपन रन बनाया जो कि खेलता हुआ नजर आएगा नहीं। लॉकी फर्ग्यूसन को तीन wicket, Colin de Grandhomme को एक विकेट मिला था, ये भी टीम में नजर नहीं आएगा। उसके अलावा न्यूजीलैंड 245 रनों तक पहुंची थी और चेस करके मैच को विन कर लिया था चार विकेट से। Kane Williamson man of the match थे, 106 रन बनाया था। उसके अलावा डी ग्रैंडहोम ने 60 रन इस मैच में बनाए थे और क्रिस मॉरिस को तीन विकेट मिला था, ये दोनों आपको खेलते नजर आएंगे नहीं। कैगिसो रवाडा ने एक विकेट जरूर लिए थे। अब बात करते हैं वार्म अप मैच जो 2023 में अभी खेला गया है। वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले न्यूजीलैंड ने यहाँ पर 321 रन 50 ओवर में बनाए, डेवन कॉनवे ने अठहत्तर रन बनाए, टॉम लेथम ने बावन रन बनाया था और क्विंटन डिकॉक ने भी इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया है, चौरासी रन साउथ अफ्रीका की तरफ से बनाए, रासी वेंडर डुसेन ने इक्यावन रन बनाए। बॉलिंग में साउथ अफ्रीका की तरफ से लुंगी को तीन विकेट और मार्को जॉनसन को तीन विकेट मिला था, ट्रेंट बोल्ट ने दो विकेट और मिचेल सेंटनर को एक विकेट यहाँ पर मिला था। तो कॉमन प्लेयर आपको काफ़ी सारे यहाँ पर मिल गए होंगे। अब बात कर लेते हैं न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के पिछले दस मैचों का परफॉर्मेंस कैसा रहा। पिछले दस मैच में न्यूजीलैंड की टीम ने आठ मैच विन किए हैं, दो सौ नवासी का एवरेज स्कोर, उसके अलावा तीन सौ तिरासी का हाईएस्ट और एक सौ पचहत्तर का लोएस्ट स्कोर इसका नजर आता है। साउथ अफ्रीका ने जो पिछला दस मैच खेला उसमें से आठ मैच विन किए, तीन सौ सत्ताईस का एवरेज स्कोर, उसके अलावा चार सौ अट्ठाईस का हाईएस्ट और दो सौ सात का लोएस्ट स्कोर इसका नजर आता है। टीमों की बात करें विनिंग परसेंटेज की, तो इस मैच में फिलहाल के लिए न्यूजीलैंड के विनिंग परसेंटेज टोटल साठ परसेंट होने वाले हैं, जबकि साउथ अफ्रीका टीम का यहाँ पर टोटल चालीस परसेंट विनिंग परसेंटेज इस मैच में होने वाला है। ओवरऑल न्यूजीलैंड की टीम ये मैच विन कर सकती है। आगे बढ़ते हैं, दोनों टीमों के स्क्वाड की बात करें तो साउथ अफ्रीका की स्क्वाड देख सकते हैं, जहां तेम्बा बवुमा आपको फिर से खेलते हुए नजर आएंगे और टीम में एकमात्र ऑलराउंडर मार्को जॉनसन जो बॉलिंग करेंगे। एडन मार्करम इस पिच पर बॉलिंग करेंगे नहीं, क्योंकि उनको मदद मिलेगी नहीं इस पिच पर। पिछले मैच में जरूर मदद मिली थी, बॉलिंग किया था, विकेट लिए थे, लेकिन इस मैच में मदद मिलेगी नहीं तो बॉलिंग करेंगे नहीं। वैसे स्क्वाड आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं और ये आपकी जो दूसरी स्क्वाड हुई केन विलियमसन यहाँ पर फिर से आपको खेलते हुए नजर नहीं आएंगे, तो ऐसे में टॉम लेथम ही टीम की कैप्टेंसी करने वाले हैं। और यहाँ पर आपको चार टोटल यहाँ पर ऑलराउंडर नजर आएंगे और ये चारों के चारों ऑलराउंडर खेलते नजर आएंगे। स्क्वाड यहाँ पर आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं वीडियो पॉज करके। आप लोग वीडियो को लाइक भी करिए, काफी अच्छी जानकारी मैं आप लोगों को देता हूँ और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहा करिए। आप लोग टॉप फाइव प्लेयर के बारे में बात करेंगे, फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स जो ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग और हेड टू हेड तीनों तरह के कॉन्टेस्ट में आप रख सकते हो इनको, और इनको हर हाल में आपको रखना है, जिसमें क्विंटन डिकॉक, रचिन रविंद्र, उसके अलावा मार्को जॉनसन, मिचेल सेंटनर, उसके माइचल सेंटनर, उसके अलावा हेनरिक क्लासेन, ये जो पांच प्लेयर आपके होने वाले हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, जिसमें कि रचिन रविंद्र और उसके अलावा मिचेल सेंटनर ये दोनों आपको न्यूजीलैंड की तरफ से, जबकि क्विंटन डिकॉक, मार्को जॉनसन और हेनरिक क्लासेन ये आपको साउथ अफ्रीका की तरफ से नजर आएंगे। अगर कैप्टन की बात करें तो पिच बल्लेबाजी के लिए होगी तो क्विंटन डिकॉक को कैप्टन कर सकते हो, उसके अलावा मिचेल सेंटनर को वाइस कैप्टन और रचिन रविंद्र को अगर कैप्टन करना है तो हेनरिक क्लासेन को वाइस कैप्टन कर सकते हो। कैप्टन आप मार्को जॉनसन को भी इस पिच पर कर सकते हैं, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस ये करते हुए नजर आएंगे। टॉप फाइव बैट्समैन की बात करें तो क्विंटन डिकॉक ने अब तक वर्ल्ड कप के छह मैचों में चार सौ इकतीस रन बनाए, रचिन रविंद्र ने चार सौ छह रन बनाए छह मैचों में, एडन मार्करम ने छह मैचों में तीन सौ छप्पन रन बनाए, उसके अलावा डैरली मिचेल ने पांच मैच में तीन सौ बाईस रन बनाए, हेनरिक क्लासेन ने तीन मैच छह मैच में तीन सौ रन किए हैं। ये टॉप परफॉर्मेंस करने वाले बैट्समैन रहे हैं। टॉप फाइव बॉलर की बात करें तो फिलहाल के लिए मिचेल सेंटनर ने छह मैच में चौदह विकेट लिया, उसके अलावा मार्को जॉनसन ने छह मैच में तेरह विकेट लिए, ट्रेंट बोल्ट ने छह मैचों में नौ विकेट लिए हैं। भाई आप लोग वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज आप लोग चैनल भी सब्सक्राइब करते रहिए। लॉकी फर्ग्यूसन ने पांच मैच में आठ विकेट लिए हैं और लुंगी एंगिडी ने पांच मैच में सात विकेट लिए। टॉप फाइव बॉलर हैं जो अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आए। आगे बढ़ते हैं और Heinrich Klaasen, Quinton de Kock को आप टीम में जरूर कर सकते हैं, डेवन कॉनवे को भी कर सकते हो अगर स्मॉल लीग की टीम बना रहे हैं, तीनों विकेट कीपर रखना है। हेड टू हेड में आप हेनरिक क्लासेन को कर सकते हो, ये ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते नजर आएंगे। उसके अलावा मिचेल को आप बल्लेबाजी में टीम में जरूर कीजिएगा, वैसे ये इस पिच पर बॉलिंग कर सकते हैं, कम से कम चार से पांच ओवर की बॉलिंग डैरली मिचेल भी देने वाले हैं, तो इनको ट्राई जरूर करना। ग्लेन फिलिप्स यहाँ पर बिल्कुल भी बॉलिंग नहीं करने वाला है, बल्लेबाजी के दम पे रखना चाहो तो रख सकते हो, लेकिन ये थोड़ा सा चलेंगे नहीं बल्लेबाजी में। राशि वेंडर डुसेन को आप जरूर टीम में कर लेना, ये बंदा रन बना करके देगा इस मैच में, तो इसको अगर ग्रैंड लीग में कैप्टन करते हो तो राशि वेंडर डुसेन यूनिक कैप्टन आपके लिए ग्रैंड लीग में हो सकते हैं। रचिन रविंद्र बेहतरीन प्लेयर होगा और इनको टीम में जरूर रखिएगा, इनको अंडर एस्टिमेट तो करना ही नहीं है। उसके अलावा मार्को जॉनसन ये बहुत बेहतरीन प्लेयर नजर आएंगे और इनको अगर आप चाहो तो वाइस कैप्टन मार्को जॉनसन को, कैप्टन रचिन रविंद्र को हेड टू हेड के कॉन्टेस्ट में आप कर सकते हैं। उसके अलावा इनकी बॉलिंग देखो तो कमाल की बॉलिंग नजर आती है। रचिन रविंद्र की बॉलिंग फ्लॉप है, इस पिच पर भी रचिन रविंद्र की बॉलिंग फ्लॉप रहेगी, बॉलिंग में उतना ज़्यादा मदद नहीं मिलेगा चूंकि स्पिनर्स को मदद है नहीं। उसके अलावा बात करें मिचेल सेंटनर, तो ये बॉलिंग में अगर पिच पर मदद हो तो भी ना हो तो भी ये जरूर विकेट निकालते हैं। मिचेल सेंटनर बल्लेबाजी में उतना अच्छा मिचेल सेंटनर का नहीं रहा है, लेकिन एडम मार्करम का बल्लेबाजी अच्छा देखने को मिलता है। रचिन रविंद्र की बॉलिंग जबरदस्त रही है तो एडम मार्करम की बॉलिंग उतनी अच्छी नजर आई नहीं है। उसके अलावा बल्ले गेंदबाजी में बात करें ट्रेंट बोल्ट को आपको टीम में जरूर करना चाहिए, नट बोल्ट ढीला करने वाले हैं। उसके अलावा तबरेज शम्सी को भी आप टीम में कर सकते हो, लेकिन तबरेज शम्सी की जगह पर गेरार्ड कॉटजी को आप टीम में कर लेना, वो ज़्यादा अच्छा आपको परफॉर्मेंस करके देंगे। और लकी फर्ग्यूसन को भी ट्राई कर सकते हो, कैगिसो रबाडा भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ये सारे प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट, इनको आपको टीम में रखना है। साथ ही साथ हमारी हेड टू हेड की टीम है, वो टीम मैं यहाँ आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। इस हेड टू हेड की टीम को आपको अपनी टीम में लगा करके और विन करना है। हेड टू हेड का कॉन्टेस्ट आप विन कर सकते हो, लेकिन अगर इस टीम में कोई चेंज होता है, प्लेइंग इलेवन में प्लेयर नहीं है, तो वो सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पर देंगे। मैच का करंट pitch report क्या है और प्लेइंग इलेवन किस तरीके से लाइनअप क्या है, वो सारी चीज़ें टेलीग्राम पर मिलेगी। जीएल की टीम, स्मॉल लीग की टीम, वो सारा कुछ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए। साथ ही साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाले pitch report का वीडियो आपको टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you so.